Kadai paneer तो हम सभी को बहुत पसंद होता है। जब भी हम किसी ढाबे या रेस्टोरेंट में जाते हैं, सबसे पहले ये डिश ऑर्डर करते हैं। और अगर वैसा ही टेस्टी kadai paneer घर में बन जाए तो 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 फिर घर वालों के मज़े हो जाएँगे और हमारी वाह वाह हो जाएगी। तो चलिए फिर फटाफट से इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में सबसे पहले तेल गरम करेंगे। उसमें मैं इस तरीके से क्यूब्स में कटे हुए प्याज और शिमला मिर्ची फ्राई करेंगे। एक से दो मिनट इन्हें फ्राई करना है। उसके बाद ये लगभग डेढ़ सौ ग्राम paneer है, इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद paneer को नमक मिले गुनगुने पानी में हम रखेंगे ताकि paneer सॉफ्ट रहे। अब ये तेल को मैंने छान लिया था और अब इसमें हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले, जैसे मैंने डाला है छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, ज़ीरा, हींग, दालचीनी का टुकड़ा और साथ में मैंने डाला है कुटे हुए धनिए के दाने, कुटी हुई सौंफ और एक प्याज बारीक कटा हुआ। अब प्याज को एक से दो मिनट भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इन्हें भी हम दो से तीन मिनट अच्छे से भून लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे दो टमाटर का पेस्ट। टमाटर को भी हमें अच्छे से पकाना है। और अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो मैंने डाला है आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, एक चौथाई चम्मच ज़ीरा पाउडर। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट पकने देंगे ताकि टमाटर अच्छे से भुन जाए। अब इसमें मैंने डाला है दो चम्मच गाढ़ा दही। दही एकदम ताज़ा दही है, इससे ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है। और अब तीन से चार मिनट दही को पकाने के बाद इसमें डालेंगे दो चम्मच ताज़ी मलाई। आप चाहें तो जो रेडीमेड अमूल की क्रीम आती वो भी डाल सकते हैं। और अब इसमें हम डाल देंगे फ्राइड प्याज, शिमला मिर्ची और paneer के पीसेस। साथ में मैंने डाली है दो हरी मिर्चें। अभी kadai paneer आपका ऑलमोस्ट रेडी है। अब आप देख ही सकते हैं कि इसमें कितना टाइम लगा है। हार्डली इसमें पंद्रह से बीस मिनट लगे इसे बनने में। अब लास्ट में इसमें डाल देंगे बारीक कटा हरा धनिया, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच कसूरी मेथी और लगभग आधे से एक कप पानी डालूँगी ग्रेवी बनाने के लिए। और अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्लेम ऑफ कर देते हैं। अब ये देखिए kadai paneer बिल्कुल रेडी हो गया है, बहुत ही ज़्यादा लजीज दिख रहा है। इन्हें सर्व करते हैं। आप चाहें तो इसे तंदूरी रोटी के साथ या सिंपल पराठे के साथ या कैसे भी खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है इसे। सो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। इसे थोड़ा सा गार्निश करेंगे। मैंने इसे गार्निश किया है कुटी हुई काली मिर्च, कसूरी मेथी और थोड़ी सी ताज़ी मलाई से। और फटाफट इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए।
सो गाइज़, आपको ये रेसिपी कैसी लगी वीडियो में हमें लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और इसी तरह की अमेजिंग और न्यू रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।